आईए अब मैं आपको वो दिखाता हूँ जो कि कोई और यूटीब पर नहीं दिखाता अभी अपने शाथ में है पजाज Pulsar 150 150 सी के सेग्मेंट में इस बाइक का एक अलगी लेविल का भोकाल है यदि आप भी इस बाइक को लेने का प्लान कर रहे हो तो ये वीडियो जो है कापी जादा स्पेसल है क्योंकि मैं आपको आज की इस वीडियो में इस बाइक के बारे में सब कुछ डीटेल में बताने वाला हूँ वीडियो को बिना स्किप किए पूरा जरूर देखिएगा नमस्कार दोस्तों मैं हाद स्वागत करता हूँ आपका Technical SST YouTube चैनल पर सबसे पहले बात कर लेते हैं इस बाइक के कलर की इस बाइक में आपको मल्टीपल कलर्स मिल जाएंगे और मल्टीपल स्टीकर्स ऑप्शन भी मिल जाएंगे आई अब बात कर लेते हैं इसके dimensions की यानिकी लंबाई, चोड़ाई, उचाई और बजन की इस bike का curve weight है 150 kg ये bike 150 kg की है इसमें ground clearance मिलता है लगबख 165 mm का और इसकी seat height है लगबख 780 mm की इसकी length है 2035 mm की, width है 750 mm की, height है 1115 mm की इसमें wheelbase मिलता है 1345 mm का आई अब इसको 360 degree cover कर लेते हैं, चारो तरफ से देख लेते हैं, ये है इस bike की proper left profile, ये है इसकी right profile, ये है इसकी proper front profile, आई ये पास से देखते हैं, ये देखीगा, head handle, wire beam का जो pattern है, वो कुछ इस तरीके का है, half transparent visor मिल जाता है, बजाज का logo लगा हुआ है, pilot lamps मिल जाते हैं, side मे अगर बात की जाए, इस bike में, halogen bulb के साथ में head lamp setup मिलता है, आईए अब मैं आपको वो दिखाता हूँ, जो कि कोई और YouTube पर नहीं दिखाता, ये देखीए, bulb इसमें देखीए, पुनिक्स कंपनी का है, और 35 by 35 watt का लगा कर दिया है, दिख रहा है, मैं courses करता हूँ, इसमें उप्योग किया गया है, बात कर लेते हैं, इसके front suspension भी, front में company ने telescopic suspension दिये हैं, और front mudguard का जो pattern ने, वो कुछ इस तरीके का है, graphics इसमें कुछ इस तरीके के मिल जाते हैं, suspension पर दौनों साइड में reflectors मिल जाते हैं, 17 इंचिस के alloy wheel offer किये गई हैं, और alloy पर भी ये stickers मिलते हैं, इसके look को काफी यादा sporty बना रही हैं, बात कर लेते हैं, टाइर की, MRF company के best quality के tubeless tire offer किये गई हैं, और front tire size है, 90-90-70, front tire में grips कुछ इस तरीके की मिलती है, बात करते हैं इसके braking system की, इस bike में single channel ABS मिलता है, front wheel में 280 mm का disc braking system, calipers की यहाँ पर company नहीं लिखी हुई है, इस bike के tank का design कुछ इस तरीके का है, ये रेखिए, pulser का 3D में badge मिलता है, graphics कुछ इस तरीके की है, और tank metal में मिलता है, इधर ये tank pad E20 का support, इस bike में 15 liter की fuel tank capacity मिलती है, जो कि इस segment में सबसे ज़्यादा है, इस angle से मैं आपको इस bike के tank handle, or beam के pattern को दिखाता हूँ, ये देखिएगा, clip on handle bar मिलता है, feature button देख लेते हैं, left handle पर dedicated passing switch, low beam, high beam, side turn indicator और इसके निचे एक horn का switch, इसके right handle पर यहाँ पर dedicated engine kill switch, उसके निचे cell का switch, ignition को इदर place किया गया है, दो चाबिया दी गई है, ये रेखिएगा, normal चाबिया कोई भी वेप की नहीं मिलती है, और ignition के on होते ही, इस के meter की जो starting को जो तरीके से होती है, इस bike में semi digital instrument cluster मिलता है, left side में आर्पी meter, right side में speedometer display मिलती है, जिसमें काफी सारी information मिल याती है, जैसे कि speedometer मिलता है, autometer मिलता है, EFE मिलता है, DTE मिलता है, ये रेखिए, और भी बहुत कुछ, इस bike में dual horn offer किये गई है, देखते हैं कितने loud है, काफी जवर्दस्त, and crash guard, ये रेखिएगा, split है, अलग-अलग है, company fitted मिलता है, engine guard इसमें लगा कर दिया है, जिसमें यहाँ पर ये graphics मिल जाते हैं, आएए वहाँ की बात कर लेते हैं, जहां से इस bike की performance निकल कर आती है, जी हाँ, आप बिल्कु ठीक समझें इस bike के engine की, इस bike में company ने 149.5cc का single cylinder air cool BS6FI 4 stock, 2 valve, DTSI technology वाला dual spot plug वाला बजाज company ने इस segment में काफी बहतर engine लगा कर दिया है, इसके engine की maximum power है, 13.8 8500 rpm और इसका maximum torque है, 13.25 Nm का 6500 rpm इसके engine से काफी अच्छी performance मिल जाती है, power and torque जो combination है, वो काफी अच्छा है, NDC के साथ साथ mileage भी ठीक टाक निकाल कर देती है, mileage और service के बारे में मैं आपको प्रपर आगे बता हूँगा, इस bike में 5 gear मिलते हैं, जिसका pattern है, first down all up और DTSI technology है, य center stand भी मिलता है, side panel का pattern कुछ तरीके का है, ये रेखिएगा, इधर ये चावी लगाने का section, इस bike में split seat मिलती है, single seat का भी option है, seat जो है काफी रादर comfortable लग रही है, rider plane लिए, and grab rail का जो pattern है, वो कुछ तरीके का है, ये रेखिएगा, split मिलते हैं, इधर ये 150 का sticker, इधर ये graphics बात कर लेते हैं, rear suspension की, rear में company ने multi step adjustable endurance nitrox suspension लगा कर दिये है, यहाँ पर ये side guard लगा हुआ है, lady foot pad, I think इसमें मिलेगा, बात कर लेते हैं, rear tire की, rear में भी MRF company का ही best quality का tubeless tire है, और rear tire size है 120 80 17, और rear tire में grips कुछ इस तरीके की मिलती है, rear से profile is bike की कुछ इस तरीके की है, tail light LED में म बात कर लेते हैं, side turn indicator की, side turn indicator halogen bulb के साथ में, एक reflector इदर दिया गया है, number plate light भी dedicated दिया गया है, जो की bike की start होने के बाद ही on होगी, बात कर लेते हैं, rear braking system की, rear में company ने 230 mm का disc braking system दिया है, जैसा कि मैंने आपको starting में ही बताया, single channel ABS में मिलता है, इसके exhaust का pattern कुछ तरीके का है, इस बाइक में कोई BK के start का feature नहीं मिलता है, rear brake lever, आइए बेस बाइक को start कर लेते हैं, engine sound कुन लेते हैं, इसका exhaust note सुन लेते हैं, single identity ये बाइक के start हो जाती हो, start होते ही, ये रेखिए, feature button पर भी light on हो जाती है, और इसकी headlight और pilot lamps भी on हो जाते हैं, इसकी headlight और pilot lamps भी on हो जा है, halogen bulb है, 35 by 35, यदि आपको light कम लग रही है, तो आप after market 45 watts का भी लगबा सकते हैं, लगबाग flips का 120 के आसपास आ जाता है, और यदि पुनिक्स कंपनी का ही लोग है, तो 100 रुपय में मिल याएग आपको, 45 by 40 watts का, engine sound सुनिए, exhaust note सुनिए, idle condition पर, पलसर का सगनेचा, आरपीय में लेटा, analog लोग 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 अचाईए, डैड़ी गएगए, engine kill switch, engine sound कैसा लगा, प्लीज कमेंट करके जरू बताइएगा, आईए बात कर लेते हैं, इस बाइके price mileage, service warranty, pros and cons, final conclusion के साथ-साथ, मेरे personal opinion की, बजाज कमपनी अपनी इस नई बाइक पार, 5 साल की standard warranty देती है, और 75,000 km तक standard warranty देती है, जो की इस segment में सबसे ज़्यादा है, मात कर लेते हैं, mileage की लगवग ये, 40 से 45 की बीच में आराम से निकाल कर देगी, फिर depend करता है, बाइक कंडिशन, रोड कंडिशन और आपके चलाने के तरीके पाद, बात कर लेते हैं अब इसके service की, कंपनी अपनी इस नई बाइक पास 3 service प्री देती है, आई schedule भी में आपको बता देता हूँ, एक rough idea दे देता हूँ, इसकी पहली service होगी 500-75HK के बीच में, लगबख 30-45 दिन के अंदर, डूसरी service होगी 4,500 के बीच में, लगबख 240 दिन के आसपास, और इसकी तीसरी service होगी 9,500 के से 10,000 km के बीच में लगबख 360 दिन के आसपास आईए बात कर लेते हैं इसके सभी वेरिंट्स की और उनकी प्राइस की इस बाइक में तोटन चार वेरिंट आते हैं अटरित्न हैं सिंगल वेरिंट्स के लिए रहती हैं लगबख 100 दिन रहती है लगबख 117,000 वन लाक ते लिकी यह पर जाएगी 2,000 बात कर लेते हैं इस बार के प्रोज एंड कॉश। कौन की अगर बात की जाए भाई, यह 150cc की बाईक है, इसमें हलोजन बल्ब मिलता है, NDC के साथ साथ USD सस्पेंसर नहीं मिलते हैं, और यह dual spark plug के साथ में आती है, लेकिन भाई, जिसके सी को भी यही पसंद है, तो तो यही पसंद है, ना, LED लाइट चाहिए, N150 के तरफ चले जाएए, और अच्छा एंजन चाहिए, N160 के तरफ चले जाएए, 12 ABS चाहिए, N160 के तरफ चले जाएए, जिसके सी को यह पसंद है, उसके लिए यह बाईक एक दम परफेक्ट है, मेरे final budget की अगर बात की जाए, कमपनी जो package दे रही है, उसक क्योंकि जिसको यह बाईक चाहिए, उसके लिए कमपनी इस बाईक को बरकरा रखे हुए है, तो यह कमपनी की तरफ से अपने customers के लिए एक plus point है, तो दोस्तों बस फ्लाल के लिए इस पूडियो में तना ही, मुझे उम्मीद रभीड आपको पसंद आई होगी, फड़ा सब्सक्राइब करने ना भूलीगा, और अगर भी तक आपने चैनल को यह सुट्राइब ने किया है, तो बैए टेक्निकल नेसेश्टी यजी यूट्योग को सुट्राइब को लिए और टेक्निकल नेसेश्टी इस्टाइब एभी पर भी फॉलो को लिए जी को कि मैं आप ल वीडियो समय समय पढ़ाता रहता हूँ जैहिंद बंदे मात